क्या आपने कभी सोचा है कि जब हमारे रॉकेट अंतरिक्ष की ओर उड़ते हैं तो उनकी नसों में कौन सी शक्ति दौड़ रही होती है? आज की इस वीडियो में हम आपको भारत के उस ऐतिहासिक कदम से रूबरू कराएंगे जिसने हमारे अंतरिक्ष कार्यक्रम को और मजबूत बना दिया है। दोस्तों, हाल ही में Semicon India 2025 सम्मेलन में भारत ने अपनी तकनीकी क्षमता का शानदार प्रदर्शन किया। इसी मंच पर हमारे देश ने दुनिया को दिखाया अपना पहला पूरी तरह से स्वदेशी 32 बिट माइक्रोप्रोसेसर विक्रम 32। इसे ISRO के Vikram Sarabhai Space Centre और चंडीगढ़ स्थित Semiconductor Laboratory ने मिलकर तैयार किया है। आप देख रहे हैं Quantum cyber star. अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाइए ताकि science और technology की नई नई कहानियां सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब सवाल उठता है कि यह विक्रम 32 आखिर है क्या? सरल शब्दों में कहें तो यह एक ऐसा दिमाग है जो हमारे रॉकेटों को नियंत्रित करता है। इससे पहले भारत का विक्रम 1601 प्रोसेसर इस्तेमाल होता था, जो 16 बिट आर्किटेक्चर पर आधारित था। लेकिन विक्रम 32 उससे कहीं ज्यादा तेज और आधुनिक है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि यह अत्यधिक कठोर परिस्थितियों में भी काम कर सकता है। सोचिए, जब रॉकेट अंतरिक्ष में जाता है तो तापमान माइनस पचपन डिग्री से लेकर प्लस एक सौ पच्चीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। ऐसे हालात में आम चिप्स काम करना बंद कर देते हैं, लेकिन विक्रम 32 उन सबको झेलने में सक्षम है। तकनीकी तौर पर देखें तो यह चिप 180 नैनोमीटर CMOS तकनीक पर बनी है। इसमें फ्लोटिंग पॉइंट कंप्यूटेशन की सुविधा है, यानी जटिल गणनाएं भी यह बहुत तेजी से कर सकता है। इसके अलावा इसमें MIL S T D एक पाँच पाँच तीन बी जैसे खास इंटरफेस दिए गए हैं, जो मिशन क्रिटिकल कम्युनिकेशन के लिए जरूरी होते हैं। आपको जानकर गर्व होगा कि इस चिप का पहला बैच पहले ही अंतरिक्ष में टेस्ट हो चुका है। इसे PSLV C60 mission के दौरान POEM 4 मॉड्यूल में सफलतापूर्वक वैलिडेट किया गया। इसका मतलब यह है कि अब हमारे लॉन्च व्हीकल्स में किसी विदेशी चिप पर निर्भर रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके महत्व को समझने के लिए हमें यह भी जानना होगा कि दुनिया के स्पेस प्रोग्राम किस स्तर पर है। अमेरिका के पास RAD 750 है, यूरोप ने लियोन बनाया है और अब भारत का विक्रम 32 इस लीग में शामिल हो गया है। भले ही अभी विकसित देशों की तुलना में हम 64 बिट या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित प्रोसेसर तक न पहुंचे हों, लेकिन आत्मनिर्भरता की दिशा में यह कदम ऐतिहासिक है।
भविष्य में इस तकनीक का इस्तेमाल सिर्फ अंतरिक्ष तक सीमित नहीं रहेगा। रक्षा प्रणाली, एरोस्पेस, ऑटोमोबाइल और ऊर्जा क्षेत्र में भी ऐसे भरोसेमंद प्रोसेसरों की जरूरत होगी। यानी विक्रम बत्तीस भारत की technology इंडस्ट्री के लिए एक नया द्वार खोल सकता है। दोस्तों, आज जब पूरी दुनिया चिप्स और semiconductor तकनीक पर दौड़ रही है, तब भारत ने यह साबित कर दिया है कि हम सिर्फ उपभोक्ता नहीं बल्कि निर्माता भी है। विक्रम बत्तीस हमें न केवल तकनीकी ताकत देगा बल्कि रणनीतिक आत्मनिर्भरता की दिशा में भी आगे ले जाएगा। तो ये थी कहानी भारत के पहले स्वदेशी 32 बिट विक्रम माइक्रो प्रोसेसर की। हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको यह उपलब्धि कितनी महत्वपूर्ण लगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अपने विचार कमेंट में लिखिए और चैनल Quantum cyber star को सब्सक्राइब कीजिए। घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि हमारे अगले ज्ञानवर्धक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।